बूर्णीं बच्चों, आज मैं हिंदी प्याकरण में आपको पढ़ाने जा रहे हूं वाक्या के बारे में वाक्या क्या है? सबसे पहले हम लोग देखिने लिए इसी परिपाशा वाक्या क्या है? शब्दों के साथक समू से यदि कोई भाव इस पस्ट रूप से प्रकट होता है तो वाक्या कहलाता है सब्दों का साथक समू और उस सब्दों के साथक समू से क्या होता है? किसी चीज का भाव इस पस्ट रूप से प्रकट होता है यदि वाक्य से भाव प्रकट ना हो तो वह वाक्य नहीं गलाए तो शब्दों के साथ तक सम्मू से यदि कोई भाव इस पर स्टूप से प्रकट होता है तो वो वाक्य खलाता है जैसे कोई भी वाक्या हम दो सकते हैं, राम आम खाता है, इससे एक भाव प्रकड को रहा है कि राम क्या खाता है, आम खाता है, वाक्य को जाने से बहले हम दो देखे हैं, ये वाक्या के दो अंग होते हैं, दो अंग होते हैं, कौन-कौन है वे दो अंग, उदेशे और विध् उदेश्य क्या है? किसे उदेश्य करते हैं? वाक्य है जिसके विसे में कुछ कहने पिर देंगे, जिम शर्बतों का प्रेयोग कहा जाएं उसे उदेश्य करते हैं वाक्या में जिसके विषय में कुछ कहा जाए तो जिसके विषय में कहा जाए और वह शर्ण क्या कर लाता है उदेश्य कर लाता है जैसे हम उदाहराण के लिए हम दो देखिंए यहां आत्मा अमल है यहां पर हम देख रहे हैं आत्मा अमल एक वाक्या है और इस वाक्या में उदेश्य कहा है आत्मा आत्मा उदेशय है इसके विसें में कहा जा रहा है। यहने कुछ कहा जा रहा है वह जिसके विसर्ण में कहा जाता है वह उदेश्य होता है यहां किसके बारे में कहा जा रहा है आत्मा के बारे में कहा जा रहा है इसलिए आत्मा शर्भ जो है वह यहां पर उदेश्य होता है तो उन्हों देखेंगे कि जिसके विषय में कुछ कहा जाए जो उदेश्य होता है और मतने क्या है ? उदेश्य के विषय में जो कुछ कहने के लिए mentions शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें वीध्य करता है यानि भी जैसे आत्म में देखा आत्मा अमर है, तो किसकी इसे में कहा गया है, आत्मा कि इसे में कहा गया है, कि वह अमर है, तो यहां पड़ आत्मा अमर है, यहां पर आत्मा अमर है, यह आत्मा जो है, वह उदेश्य हो गया, और अमर जो है, वह हो गया भी तो जिसकी विश पुदेशय के विशय में जो कुछ कहने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें विधे करते हैं जैसे आम अधार में देखते हैं ढोडा दौर रहा है यहां पर दौर रहा है इसके लिए कहा गया है ढोडा के लिए तो भोड़ा शाह जो है वो पुदेशय हो गया और दौर रहा है ये मुदया आपका विदियुए आया देखते हैं वाक्या थे थे वाक्या को दो आधारों पर वर्वुक्रिति क्या गया है वाक्या को दो आधारों पर वर्वुक्रिति क्या गया है आठ वह क्या है एक अर्थ के अधार पर और दूसरा रचना की अधार पर वाक्या का दो अधारों पर भेद क्या है अर्थ के अधार पर और रचना की अधार पर भेद क्या जा है तो यहां हम लोग पढ़ेंगे अर्थ के अधार पर भेद अर्थ के अधार पर वाक्य के आठ भेद हैं पहला है विधान वाचप वाक्य यह एक साधरन वाक्य होता है जैसे हम परिवाशा करेंगे जिस वाक्य से किसी वार के मुणे का बोध होता है कि साधरन वाक्य किसी काम के होने या करने का बोध होता है यह लिए कि किसी वाक्य से जब किसी भी बात के होने का बोध होता है यानि साधरन वाक्य जैसे गोड़ा दौड़ता है यहां गोड़ा के दौड़ने की बात हो रही है तो गोड़ा दौड़ता है यह साधरन वाक्य ह जिसको हम लोग कहते हैं विधान वाचक वाक्या, दूसरा है निशे वाचक वाक्या, चिस वाक्य से किसी बात के ना होने का बोध होता है तो वह निशेद वाचक वाक्या कहलाता है, अल् intrigued मैं आज भाना नहीं खाऊँगा नाकरादमक वाक्य है, मैं नहीं खाऊँगा, negative sentence तो यहां नहीं शर्ड की दौरा पतर जर्णारे किया क्या है? निशेद वाचक वाक्य है, निशेद का अर्थी होता है नहीं या नाकरादमक उसके आदों देखें कि तीसरा आग्या वाचक वाक्य है आग्या वाचक वाक्य किसको करते हैं? जिस वाक्य से किसी तरह की आग्या देने का बोध हो रहा है तो वो करलाता है आग्या वाचक वाक्य जैसे जाओ जाकर सो जाओ या नहीं या रोग आग्या दे रहे हैं बच्चे को किसी को भी आग्या दे रहे जाओ जागर सोजाओ तो ये आग्या देने वाली बात आगे तो इस प्रकार की वाक्य पिलाते हैं आग्या वाचक वाक्य चौथा है प्रशन वाचक वाक्य प्रशन वाजब वाध्य क्या है जिस वाध्य से प्रशन पूछने का बोध होता है जिस वाध्य से यह पता चले कि क्या क्या जा रहा है प्रशन पूछा जा रहा है तो ऐसा वाध्य कर लाता है प्रशन वाजब वाध्य जैसे उदालें हम दिये सकते हैं क्या आवाज के उदार चणतर होसे किसी से सवाल करते हैं तो वह वाक्य जो है, कहलाता है प्रसन वाक्य वाक्य, क्या वह आत्मी आया है है कि झाना खाया है ये भी स Glau कुछने हैं हम लोग vehicle कर द सब्ण कर रही है आवास से पता जो है जमकि उसमें संद नहीं है प्रशन की श्ब्द नहीं है लेकिन फिर भी हम लोग आवाज से कर रहे हैं पता कि वो क्या है प्रशण है इसलिए जिसे वाक्य से यदि प्रसंद कुछने का बोध होता है तो वो कर राधा है प्रसंद वाक्या आया हो देखेंग अगरा बिश्मे आदी बोधक वाक्या बिश्मे का अर्थी होता है वाक्य से हर्ष आश्यर्य सोग अर्ध्रिना आदी जैसे धाव प्रकट होते हैं तो वह वाक्य बिसमें आदी बुधक वाक्य कहलाता है। जिस वाक्य से आश्यर्य हर्ष शोग अर्ध्रिना आदी जैसे धाव प्रकट होते हैं वह वाक्य कहलाता है जिसमें आदी बुधक वाक्य जैसे हम यहां पर देखते हैं वाह कितना सुंदर ग्रिश्य है आश्यर्य करें वाह कितना सुंदर ग्रिश्य है तो यह है क्या आश्य यह प्रकट हो रहा है कि उसी तरह से खुषिव के लिए भी बीभी कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं या वाच्य का प्रयोग इस सारह से करते हैं कि उसे खुषिव जाहिन होती है तो वॉग वाच्य करrodu है क्या विभाति-प्रक्त सिनके वांजिव का भाव पर थो हमें संदे की भावना उसमें नजर आती है अगर जिस वाक्य से किसी बात के मुने में शक वो संदे़ प्रपतो तो वह कलाना है क्या संदे़ वाचत वाक्या जैसे शायद वहाँ खाना खा चुका होगा हमें पता नहीं है, हम क्या कर रहे हैं, संदे कर रहे हैं, कि शायद वह खाना खा चुका हूगा, तो यह है संदे वाचक वाक्या, उसके बाद अगला है इच्छा वाचक वाक्या, इच्छा वाचक वाक्या किसको करते हैं, जब वाक्या से किसी प्रकार की इच्छा या शुब िच्छा करने या शुवकामना देने आधी जैसे बहाव प्रकट होते हैं तो वह कह लाता है इच्छा वाज़क वाकिय जैसे हम किसी को शुबकामना देते हैं इश्वर तुम्हें सुखी रखी इश्वर तुम्हें दिर्गायूझ बनाये तुम्हें सखलता मिले, यह हम लोग क्या करते हैं, कामना करते हैं, शुब कामना देते हैं, तो इस तरह से जो इच्छा हम किसी के लिए करते हैं, किसी चीज के लिए करते हैं, तो वह वाक्या क्या कहलाता है, इच्छा वाजक वाक्या कहलाता है, जैसे हम कारण यह लिके हैं, इश्वय तुम्हें सुखी रखे हम कामना करने हैं इच्छा करने हैं तो यह वाक्य है इच्छा वाजक वाक्य अंतिप है संकेत वाजक वाक्य संकेत वाजक वाक्य किसको करते हैं जब वाक्य में एक वाक्य दूसरे वाक्ति की संभावना पर निधर करता है यानि कि एक वाक्या दूसरे वाक्या के बिना पूरा नहीं होता है, अधूरा लगता है, तो एक वाक्या दूसरे वाक्या पर निर्भर होता है, तब उसको कहते हैं क्या संकेत वाचत वाक्या, जैसे उदारों हम देख सकते हैं, यदि बर्शा होती, तो खेती अच्छी होती ह यदि वर्षा होती तो खेती अच्छी होती तो यानि कि खेती अच्छी होने के लिए एक वाक्य क्या है ये दूसरे वाक्य पर निर्भर होता है ये वाक्य जो है इस पर निर्भर होते हैं तो एक वाक्य दूसरे वाक्य पर क्या होते हैं निर्भर होते हैं एक वाक्य पूरा ह दूसरे वाक्य पर निर्वर होता है तो उसको कहते हैं संकेद वाचक वाक्य यदि वह आता तो मैं चला जाता लेकिन वह आया नहीं इस दिले में नहीं कर तो यदि वह अगर वह आता तो मैं जाता इस तरह से ये इस प्रकार के वाक्य जो हैं वो संगेत राचक वाक्या कर लाते हैं बच्चों आज के लिए इतना ही धन्यवाद